रावन को हनमान जी की पूँच से बड़ी दिक्कत थी तो मानस में एक जगा पढ़ा कि रावन ने सोचा कि आज हनमान की पूच ही हो खाड़ा देता हूँ ना रहेगा बांस ना बजगी बांस उरी हनमान जी एक सिला पे बैठा हुए थे रावन पीछे से चुपके चुपके आया और हनमान जी कुछ ने पूँच पकड़ी कि आज तो उखाड़ ही दू स्यापा ही खतम करू और जब पूँच उखाड़ने लगा तो हनमान जी पूचे मुड़ पीछे मुड़ की देखा कोई अब पहले तो उखाड़ने आया था फिर कहने लगा कि हे संकर भगवान ये उखड़ी न जाए कि ये अगर उखड़ गई तो कहां से गिर्यंग और कहां हम जाएंगे संकर भगवाने का भक्त था बुल हे भगवान ये उखड़ी न जाए तो लोग तुम्हारी पूँच उ अब यहां पे आप अपने आपको हर्मान जी समझना और बागी सबको राक्षाज तो रावन ने चार से नाए भेजी हांथी सवार घुड़ सवार रच सवार और पैदल कौन-कौन से थी चार से नाए अथी सवार घुड़ सवार रच सवार और पैदल और बोले जाकर बंदर को मारो चारो से नाए आई अनुमान जी ने सबको साप कर दिया गुप्टेचर पहुँचे रावन के दरबार, रावन ने कहा सेना का है, बोले साप, बोले बंदर का है, बोले वही है, रावन ने बोला तुमको कुछ आथा नहीं, जोर युद्ध करना था गे सने, पीछे से पीछे से बंदर को पकड़ो, उसने बोला महराज बूरा मत मानि प्लावणा ने बोला पूपकी कि बात मत करो पूपकी कुले आगे तो हांत किसी मैं कहां तक बढ़ेगा लेकिन पूछ का तो पता ही नहीं कितनी लंबी हो है और दोस्त जब जब कोई पूंच उखारने के प्रयास करेगा पूच लंबी ही होती जाएगी पूंच लंबी ही होती जाएगी फाइनली रावने नहारकर अमर सेना भीजी रावने के पास एक सेना थी जो अमर थी तो गुप्त चरों ने हनुमान जी को बताया कि प्रभू कल अमर सेना आ रही है भीसन जी सारे परिसान हो गए राम जी परिसान हो गए कि अमर सेना हनुमान जी अब तो बुले कल बताऊंगा आने दू बुले यह तो मरेंगे ही नहीं ऐसे भी लोग होंगे न दोश तुम्हारी इर्दगीर जो रहेंगे पर मरेंगे नहीं चूचू करते रहेंगे हरुमान जी ने बोला कल बताऊंगे अब कलमर सिन आ गई तो हनुमान जी ने कहा मरने वाले तो है नहीं क्या किया जाए तो हनुमान जी ने पूँच बढ़ाई और सास्तर कहता है कि हनुमान जी ने सब को पूँच मिला पैटा और पुरी ताकत से जब फैका तो गुरुत्वा करशन से बाहर ही चले गए कि बोले अब मंडर आते रहो उपर गुप्चचर पहुची रावान के पास रावना ने बोला सेना कहा है बोले महराज जाते देखी थी पर आते नहीं देखी महराज जाते देखी थी बोले आते नहीं देखी बोले बंदर कहा है बंदर वही है बोले कैसे किया फिर आप बुरा मानोगे पूंच बोले पूंच की बात मत करो मुझसे तो दोस्त यही है जिसकी जितनी स्तुती होगी उसकी उतनी ही निंदा भी होगी यह बात हमेशा याद रखना दोस्त